नमस्कार। तो आज का दिन दिन नहीं बल्कि खबरों का समंदर है। एक तरफ जहां रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध चल रहा है और ये चौथा दिन है, वहीं आपको बता दें कि Uttar Pradesh में एक सियासी युद्ध चल रहा है जिसका आज पांचवां चरण है। तो पांचवें चरण में आपको बता दें कि सुबह से आप सुन रहे होंगे कि 12 जिलों की 61 सीटों पर मतदान हो रहे हैं, वोटिंग हो रही है। ऐसे में वोटिंग जिस दिन होती है उस दिन किसी तरीके की कोई भी ऐसी गतिविधि ना हो जिसके चलते चुनाव प्रभावित हो। तो आज के दिन, आज की तारीख में जिस दिन वोटिंग है उस दिन हम यही काम करते हैं। लेकिन सबसे पहले आपको सबसे पहले आपको News World India की ट्रेन से मिलवाएंगे जो बहुत जल्द आपकी स्क्रीन पर आएगी और आ चुकी है, जो बता रही है कि 11 बजे तक कितना मतदान हुआ है। तो सुल्तानपुर में 22% से ज्यादा, अमेठी में 21% से ज्यादा और इसके साथ अयोध्या में 24.61% मतदान हो चुका है 11 बजे तक। ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। और बहराइच में 22.82% मतदान इस वक्त तक हो चुका है और इसके साथ बाराबंकी में 18% से ज्यादा मतदान हुआ है, हालांकि बहुत कम है लेकिन फिर भी। आगे बढ़ेंगे, चित्रकूट में 25% से ज्यादा मतदान हो चुका है और गोंडा में 22% से ज्यादा मतदान हुआ है 11 बजे तक। और इसके साथ ही कौशाम्बी में 25% मतदान हुआ है 11 बजे तक के आंकड़े आपको बता रहे हैं कि 11 बजे तक कितने फीसदी लोग घर से बाहर निकले। प्रतापगढ़ में 20% लोग घर से बाहर निकले और मतदान कर चुके हैं और प्रयागराज में 18% से ज्यादा लोगों ने मतदान किया है 11 बजे तक। रायबरेली में 20% से ज्यादा लोग मतदान कर चुके हैं। तो ये News World India की ट्रेन जो आपको दरअसल तस्वीरें दिखा रही है कि 11 बजे तक Uttar Pradesh की जिन जिन विधानसभाओं में आज मतदान है, जिन जिन सीटों पर मतदान है, वहां कितने लोग घरों से बाहर निकल रहे हैं, कितने लोग अपने मतों का प्रयोग कर रहे हैं, अपने मतों का जो उनका मत का अधिकार है उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, कितने लोग बाहर पहुंच रहे हैं, कितने लोग मतपेटियों में अपना वोट डालने का काम कर रहे हैं, कितने लोग ईवीएम का बटन दबाने का काम कर रहे हैं। लेकिन आज काफी हॉट सीटें भी हैं जिन पर चर्चा होना बड़ा स्वाभाविक है और इन पर चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि News World India आज एक बार फिर उन जगहों पर, उन सीटों पर नजर बनाए हुए है जो कहीं ना कहीं संवेदनशील नजर आ रही है, सेंसिटिव सीट्स हैं। तो सेंसिटिव सीट्स पर एक नहीं दो दो रिपोर्टर तैनात करिए, लेकिन सेंसिटिव सीट पर कुछ भी अगर एक्टिविटी हो रही है तो उसकी पल पल की जानकारी, पल पल की खबर आपको लगातार News World India दिखाता रहेगा। बने रहिएगा आप News World India के साथ, कोई खबर छूटे नहीं, कोई खबर छूटे नहीं देंगे। और ब्रेकिंग का भोंपू बच गया, आपको सीधे स्क्रीन पर ब्रेकिंग चलाइएगा सर। तो ब्रेकिंग आप पढ़ पा रहे होंगे, प्रतापगढ़ से चुनाव को लेकर बड़ी खबर। तो बड़ी खबर आ रही है, प्रतापगढ़ सबसे सेंसिटिव सीट आज के चुनावों में राजा भैया ने मतदान किया। आपको बता दें कि राजा भैया ने मतदान कर दिया। रघुराज प्रताप सिंह कुंडा से, कुंडा सीट से चुनाव लड़ रहे हैं राजा भैया और 1993 से तो कभी हारे ही नहीं। इस बार हालांकि सपा से प्रत्याशी उनके खिलाफ खड़े हैं। कुंडा इलाके में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम है कि कोई भी गलत एक्टिविटी ना होने पाए। सुरक्षा बलों की मतदान केंद्रों पर पैनी नजर है। तो राजा भैया ने कुंडा में मतदान कर दिया है, लेकिन सुबह से ही आपको बता दें कि इस तरीके की खबरें आ रही थी कि कुंडा में स्थिति बिगड़ ना पाए, तो ऐसे में सुरक्षा बल मजबूती के साथ तैनात हैं। राजा भैया ने मतदान कर दिया। आपको बता दें कि राजा भैया के खिलाफ इस वक्त कुंडा से गुलशन यादव खड़े हैं, सपा प्रत्याशी हैं, और इसके अलावा भाजपा से सिंधुजा मिश्रा जी जुड़ चुनाव लड़ रही हैं और बसपा से मोहम्मद फहीम साहब चुनाव लड़ रहे हैं। लेकिन इस बीच कुंडा से रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया ने वोट डाल दिया है। निर्दलीय प्रत्याशी हैं, इंडिपेंडेंट हैं और हमेशा जैसा कि देखा जाता था कि सपा का समर्थन उनको रहता था, लेकिन इस बार सपा उनके खिलाफ खड़ी है। गुलशन यादव चुनाव लड़ रहे हैं उनके खिलाफ इस बार। तो राजा भैया ने मतदान कर दिया। तस्वीरें देखिए आप स्क्रीन पर। सबसे पहले राजा भैया मतदान केंद्र पहुंचे जहां पर उन्होंने मतदान किया है। तो ये राजा भैया की तस्वीरें हैं। कुंडा सीट से इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं और अब खुद मतदान किया है। तो ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं News World India पर। राजा भैया ने मतदान किया, एक्सक्लूसिव तस्वीरें जहां राजा भैया कुंडा सीट पर मतदान करने पहुंचे और अपने मत का दान किया है। लेकिन दूसरी तस्वीर एक और है, जल्द स्क्रीन पर आएगी। दूसरी तस्वीर क्या है? तो दूसरी तस्वीर दरअसल विपक्ष के खेमे से है कि विपक्ष के साथ क्या कुछ हुआ है। फीड आ रही है आप तक, पहुंचाएंगे फीड भी आप तक, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया ने मतदान कर दिया है। ये मतदान केंद्र से डायरेक्ट कट टू कट तस्वीरें आपकी स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, जहां रघुराज प्रताप सिंह पहुंचे थे वहां पर उन्होंने मतदान किया। भारी सुरक्षा बल तैनात है क्योंकि सेंसिटिव सीट है और काफी महत्वपूर्ण बताई जा रही है, क्योंकि इस सीट पर काफी गहमा गहमी रही है, काफी गंभीर बयानों की बयार बही है और इस बीच रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया ने मतदान भी कर दिया है। आपको बता दें कि इससे पहले यहां पर स्थिति थी उस वक्त काफी सेंसिटिव हो गई जब रघुराज प्रताप सिंह राजा भैया ने अखिलेश यादव के एक बयान को लेकर पलटवार करते हुए कहा कि कुंडा में कोई कुंडी नहीं लगा सकता और सात पुश्तें लग जाएंगी लेकिन कुंडा में कुंडी नहीं लगेगी। इसके बाद से वहां का माहौल थोड़ा गरमाया हुआ मालूम चल रहा है और ऐसे में ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं जहां रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया खुद वोट डालने पहुंचे हैं। ये कुंडा की तस्वीरें, सीधी तस्वीरें, कट टू कट तस्वीरें हैं।